बॉलिवर्ड की कुछ ऐसी प्रेम कहानिया हैं जो सिर्फ मीडिया की सुर्खियों में बन कर ही रह गई थी लेकिन इन प्रेमियों को महबत का कोई मुकाम नहीं मिल पाया आपको बता दें कि एक ऐसी ही प्रेम कहानी है आक्ट्रिस डिंपल खबादिया और अक्टर सनी देउल की जानकारी दे दें कि असी के दशक में डिंपल और सनी देउल ने कई फिल्मों में एक साथ काम किया था तो इन दोनों की जोड़ी को दर्शकों ने में काफी पसंद किया था रिल लाइफ में हिट जोड़ी धीरे धीरे रियल लाइफ में भी एक दूसरे के करीब आने लगे बता दें कि इस जोड़ी ने कई सूपर हिट फिल्में दी थी एक दौर ऐसा भी था जब हर डायरेक्टर इन दोनों की जोड़ी को अपनी फिल्म में लेना चाहते थे इसके बाद ये लोग एक दूसरे के काफी करीब आने लगे ये वो वक्त था जब डिंपल का पारिया राजेश खना से अलग रह रही थी तो वही सनी की उस वक्त शादी हुई थी लेकिन वो दोनों एक दूसरे के प्यार में इतना पागल हो गए थे कि ये अपने पती और वाइफ को छोड़ने तक को मजबूर हो गए थे साथ ही इन दोनों को लेकर ये भी खबर थी कि इन लोगों ने गुप-चुप शादी भी कर ली थी लेकिन इस बात की कोई आधकारिक खोशना नहीं हो पाई थी बॉलिवुड में स्टार्डम हासिल करने वाले स्टार्स की बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो लोगों के मन में अलगी तरह के सवाल खड़ी करती हैं एक तरफ जहां ये कई मामलों में बेबाकी से अपनी राय रखते हैं तो वही कुछ ऐसी चीजों को इस कदर छिपाते हैं जिने छिपाने का कोई मतलब ही नहीं होता क्योंकि वो एक ना एक दिन तो दुनिया के सामने आही जाएंगी अब आप कब तक उसे चिपाते रहेंगी? ये कुछ और नहीं बलकी प्रेगनेंसी है इन दिनों बॉलिवुड की एक और आक्टरस अपनी प्रेगनेंसी की खबरों को लेकर खासा चल्चा में बनी हुई है और ये कोई और नहीं बलकी बॉलिवुड की बेबो करीना कपूर खान है यूँ तो इन दिनों वो खुल कर अपना बेबी बंप शो कर रही है लेकिन जनाब आप थोड़ा पीछे लोटिये समय में थोड़ा पीछे जाएंगे तो आपको भी पता चलेगा कि उन्होंने भी कई बार अपनी प्रेगनेंसी को छिपाने की कोशिश की थी उन्होंने भी आसानी से अपनी प्रेग्रेंसी को लोगों के सामने नहीं रख दिया था वो भी कई बार अपने हलके से बेबी बंप को लोगों से छिपाती नजर आई थी लेकिन करीना ही नहीं इससे पहले बॉलिवुड की खुबसूरत अदाकारा और बच्चन परिवार की बहु एश्वर्या भी कुछ ऐसा ही कर चुकी है बता दें कि एश्वर्या ने बेटी आराध्या के आने की खबर पूरी तरह से लोगों से छिपा कर रखी थी वो भी कई बार कई मौकों पर अपना बेबी बंप छिपाती हुई नजराई थी कहा तो यही जाता है कि ऐसा ये स्टार्ज इसलिए करते हैं ताकि उनके स्टार्डम पर कोई आंच ना आ पाए इसे हमारे ग्लामर वर्ल्ड का करवा सच कह लीजिए कि आंक्ट्रिस को मा बनने के बाद उतनी तवज्जों नहीं दी जाती जितनी की दी जानी चाहिए बॉलिवुड की एवर्ग्रीन ब्यूटी रेखा और सिल्वर स्क्रीन के दबंग सल्मान खान उन कुछ सितारों में से हैं जो सिल्वर स्क्रीन पर अच्छा खासा मुकाम हासिल कर चुके हैं ये कहना गलत नहीं होगा कि इन्हीं स्टार्स की वज़ह से फिल्में चलती हैं ना कि फिल्मों की वज़ह से ये स्टार्स अब आप सोच रही होंगे कि आखिर हम इस बारे में चर्चा क्यों कर रहे हैं दरसल एवरग्रीन ब्यूटी रेखा और रबंग सल्मान खान को लेकर एक खास बात हम आज अपनी इस रुपोर्ट में आपको बताने जा रही है बात है बिग बॉस के आठवे सीजन की जहां रेखा ने किया था एक हैरत अंगेज खुलासा रेखा का कहना था कि सल्मान मातरिश छे साल की उम्र में ही उनके प्यार में पड़ गए थे रेखा ने बताया कि वो रोज सुभा तहल में जाती थी और उनके पीछे पीछे पहुँच जाते थे सल्मान खान रेखा वहाँ वॉक करती थी और सल्मान साइकल पर उनको फॉलो करते रहते थे छे साल के सल्मान रेखा को बहुत क्यूट लगते थे और रेखा उनसे कुछ कहती भी नहीं थी साथ ही ये बात सुनकर बिग बॉस की पूरी जनता खुश हो गई थी बॉलिवुड की कई फिल्में ऐसी हैं जो सदा बहार हैं जिन्हें कितनी बार भी देखा जाए मन नहीं भरता ऐसी ही फिल्मों में से एक है मोहबबतें इस फिल्म को रिलीज हुए 17 साल हो गए हैं ये फिल्म एक रोमांटिक फिल्म थी जो सूपर डूपर हिट साबित हुई थी यहां तक कि इस फिल्म के गाने भी लोगों को काफी पसंद आये थे तो आज हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में इसी फिल्म से जुड़ी कुछ खास बाते बताने जा रही हैं जिनके बारे में जानकर आपको भी अच्छा लगेगा हो सकता है आपको हैरानगी भी हो खबरों की माने तो महबबते में याश्चोपडा महान क्रिकेटर सचन दर्दुलकर को भी एक छोटे से रोल में लाना चाहते थे और ये रोल था अमिता बच्चन के सौतेले बेटे का हाना की बाद में उनके रोल को खत्म कर दिया गया जानकारी दे दें कि इस फिल्म के लिए बॉलिवर्ट के किंग खान शारुक खान ने स्क्रिप्ट पढ़ने तक की जरूरत नहीं समझी थी जी हाँ आप बिल्कुल सही सुना आपने शारुक ने महबबतें बिना स्क्रिप्ट पढ़े ही साइन की थी महबबतें में या शुप्रा का सबसे फेवरिट सीन वो था जब शारुक खान आसमान की ओर देखते हुए तीन बच्चों के स्कूल से निकाले जाने का जिम्मेदार खुद को मानते हैं अगर आप इस फिल्म के प्रशन सक हैं तो आप ये भी जानते ही होंगे कि फिल्म में शारुक खान का नाम राज आरियन था और उस वक्ट शारुक के बेटे आरियन दो साल के थे खेर अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई